असलाम अलेकूं विध्यार्ती मित्रानों ब्रहन मुंबई महानगरपाली का ऑनलाइन वर्चौल क्लास्रूम मधे आपले स्वागत आहे मी आहे आपले शिक्षिका स्यज साधिया अब्रारली सलातर्मक पाठाला सुर्वात करूया विध्यार्ती मित्रानों आज आपन मराठी आंतरभार्ती यतना दाहवी या पाठ्थे पुस्तका तिल पाठ क्रमांक साथ बदलना मंजे अब्यास्ना राहोत लेखकाहेत मलहार अरन कल्ले अनि मी आहे आपले शिक्षिका स्यज साधिया अब्रारली भाग दोन विडियो मदे बाकी राहिलेला पाठ समझुन गेविया क्रती देखिल पूर्ण करूया सला तर्मक पाठाला सुर्वात करूया बदलना मंजे लेखकाहेत मलहार अरन कल्ले एकुनिशे बावन प्रसिद्ध लेखक सकाड वृत्त पत्राचे संपादक सुमारे 25 वर्षे पत्रकारितेत कारिरत आहेत साध्या सोप्याव प्रभाही भाषेत लेखन आनी ललित लेखनातिल विविद प्रयोग ही त्यांची वईशिष्टे आहेत रुतु माना प्रमाणे होनारे बदल निसर्ग जसा सहस्विकारतो त्या प्रमाणे मांचाने आपले आयुश्यातिल बदल आनन्द ने स्विकारावेत असे प्रस्तुत पाठात लेखकाने सुचवले आहे बदलना मंजे इसके मानी हैं बदलना यानी मलहार अरंकले मशूर लेखक हैं सकाड अकबार के एडिटर तकरीबन 35 सालों से सहाफत के फराइज अन्जाम दे रहे हैं सादा आसान और रवानी वाली जबान में तहरीरें और उम्दा तहरीर के लिए मुखतलिफ तजरुबात उनकी खुससियात हैं मौजुदा सबक में मुसनिफ ने इस बात को पेश किया है कि इनसान को खुशी खुशी अपनी जिन्दगी में आने वाली तब्दिलियों को कबूल करना चाहिए जिस तरह फितरत मौसमों के मताबिक रोनुमा होने वाली तब्दिलियों को कबूल करती है लाल तीर का निशान आपको जहां दिखाई दे रहा है, वहाँ से हमें आज सबक का मुदाला करना है, इसके पहले का हिस्सा हम पिछले वीडियो में समझ चुके हैं पिछले वीडियो में हमने देखा था कि लेखक का फाउंटेन पेन अचानक कहीं गुम हो जाता है, बहुत डुढ़ने पर भी नहीं मिलता, दूसरा पर इस्सिमाल के लिए हाथ में लेते हैं, लेकिन उन्हें उसमें बहुत सी खामिया नजर आती हैं जब लेखक घर से बाहर निकलते हैं तो उनकी तवज्जा निसर्ग और उसमें होने वाली कुद्रती तबदिलियों की जानिब जाती है, जो मुसलसल जारी वे सारी है, उन्हें ये बाद समझ में आती है कि इंसान तबदिली को पसंद नहीं करता, आज हम सबक के अगले हिस का मुतला करेंगे, आपन बदल स्वीकारताना कुरकुर करतो, कुरकुर करने यासे अरता है त्राज दायक बोलून, नाराजी व्यक्त करने, तक्रार करने, इन्हें शिकायत का इजहार करना, कुरकुर करना, उसनीफ कहते हैं हम तबदिली करते वक्स कुरकुर करते रहते है तबिलीयों पर तनकीत करते हैं, तक्षी आग रही भूमी का घेतो, आग रही हटी, दिद्धी भूमी का यानि किर्दार, नहीं करना चाहिए, वैसी हम आग रही भूमी का जिद्धी किर्दार हम आदा करते हैं. जो नहीं करना चाहिए ऐसा जिद्धी किर्दार हम अदा करते हैं बदलात का ही स्वागत आ रहा आहे कि नहीं तेही तपासुन पहात नहीं स्वागत आ रहा मनजे स्वागत करने आ जोगे इस्तिक्बाल करने लाइक काबिले कबूल उसनिफ यहाँ पे कहते हैं तब्दीली में चंद बातें काबिले कबूल है के नहीं उसे भी हम जाशते नहीं है तपासुन पहात नहीं यहने जाशते नहीं है बदल मतला कि विरोध असा आपला वर्तन अस्त बदल तब्दिली, तब्दिली कहो कि विरोध असा अपला वर्तन अस्त, वर्तन के मतलब होता है वागने, बरताओ, बलते हैं बदल अगर कहा जाए तो हमारा क्या होता है, विरोध मुखालिफत क्या होती है, हमारा बरताओ होता है, हमारे बरताओ से हमारी मुखालिफत नजर टाक्तो एका दुरुस्ति होने वाली हो तो भी हम उसकी मुखालिफत करते हैं विरोत करना मुखालिफत करना सुधारना हाँ वर्वर्चा मुलामा आहे मुलामा जिलई अब यहां पे मुसन्निफ कह रहे हैं दुरुस्ती ये उपर उपर की मलम्मा कारी है पॉलिश है तो दिखाऊ आहे दिखाऊ वरवर्चा दाखोण्या पुर्ता दिखावा है केते हैं वो सिर्फ दिखावा है त्या मागे दडलेले वास्तो वाइट आहे अशी भूमी का हिरी रीन मानतो दडलेले लपलेले वास्तो खरी परिस्तिती हकिकत हिरी रीने माणने आगरहने मुद्दा माणने जित से कोई मुद्दे को सामने पेश करना अब यहाँ पर मुसनिफ कर रहे हैं त्याम आगे दड़ले रे वास्तो उसके पीछे छुपीवी हकीकत वाइटा है बुरी है अशी भुमी का हिरी रीने माणने तो ऐसा किदार हम जलदी से अदा करते हैं विजे साजरा करतो विजे कामियाबी साजरा करना जश्न मनाना कामियाबी का जश्न मनाते हैं अशामुडे बदल दूर जातो इस वज़े से तब्दिली हमसे दूर चली जाती है यहाँ पर मुसनिफ ने इस बात को पेश किया है कि इनसान जो है कोई तब्दिली कबूल करना नहीं चाहता है अगर कोई तब्दिली का मौका आता है तो वो उसमें खामिया निकालना शुरू कर देता है मुखालिफत करना शुरू कर देता है इतके उन्हाले पावसाले अनुभवत आपन वाड़त रहतो नव नवे अनुभव पर्च्वत जीवन करम करत रहतो जीवन करम दिन चरिया इतके उन्हाले पावसाले इतनी गर्मी और बारिश अनुभवत आपन वाड़त रहतो इतनी गर्मी और बारिश के तजरूबे लेकर हम बड़े होते हैं नव नवे नै नै अनुभव तजरूबे पच्वत हजम करते हुए जीवन करम करत रहतो पण आजू बाजू छिया निसरगा पासून एवड़ ही शिकू शकत नहीं। लिकिन आज पास के खुदरती मनजरों से फित्रत से हम इतना भी सीख नहीं पाते। नहीं, आपन बदल सहजा सहजी सुलकारतस नहीं। नहीं हम तब्दीरी आसानी से कबूल नहीं करते। सक्ति के लिए सक्ति करने जबर्दस्ति करने। सक्ति के लिए तरश आपन बदलाना माननेता देतो। माननेता देना कबूल करना, तसलीम करना। मुसनिफ कह रहे हैं सकती किये तो तभी हम दब्दिली को कबूल करते हैं आपन बदलत नहीं मनून आकरस लेले दुर्मुख लेले रहतो आकरस लेले सुकड़े हुए दुर्मुख लेले उदासीन उदास रहना हम बदलते नहीं इसलिए सुकड़े हुए दुर्मुख लेले उदास रहते हैं, बदर्ण हा निशरगार्चा इस्थाई भाव आहे, इस्थाई भाव मूर्ण सवभाव, बुनियादी मिजाज, बुनियादी जूज, असल जूज, कहते हैं, बदर्ण हा निशरगार्चा इस्थाई भाव आहे, तबदील ये कुदरती मनजर का बुनियाद तब्दीली ये फित्रत का बुन्यादी जुज है, तो त्यार्चा स्वभाव आहे, वो उसकी फित्रत है, मिजाज है, आपन्ड वर्तनाला बदल खपून घेऊ शकत नहीं, वर्तन बरताओ, हम बरताओ की तब्दीली खपून घेऊ शकत नहीं, येने बरदाश नहीं कर सकते, तिथा स्वभाव बदलन्याची गोश्ट दूर स्ठेवली पाहिजे, तब मिजाज या फित्रत बदलने की बात बहुत दूर रखनी चाहिए, येने जहां पर हम सिर्फ बरताओ नहीं बदल सकते, वहां पर हमारा मिजाज कहां बदलेगा, मी असा आहे, मैं ऐसा हूँ, असा सांगन्यातर्स आपल्याला धन्यता वाटते, धन्यता वाटने, सार्थक वाटने, खुश्कित्म समझना, खुदको अच्छा समझना, असा सांगन्यातर्स आपल्याला धन्यता वाटते, हमको बड़ापन लगता है, खुश्कित्मती लग सार्थ गर्वधारन करने, खुद पर फखर महसूस करना, आपन त्यातर्स अभीमान बालक तो याने हम उसी पर फखर महसूस करते हैं। याने हम अपने आप में ही रहने में फखर महसूस करते हैं। या फिर पुनहा ताजे तवाने हुने फिर तर उताता हो जाना, खिल जाना। बदलना मनजे फुलन, तब्दीली याने खिलना। बहरन, बहाराना, काट टाकना, केचली उतारना। जुना सोडू नव हुना। पुराना छोड कर नए हो जाना। जाड़ावर कोवली पालवी एते, पालवी नवीन कोड़ी पाने। नए जो पत्ते आते हैं, नाजुक पत्ते, उन्हें कहा जाता है पालवी। कह रहे हैं, दरक्त पर नाजुक पत्तियों का आना। पानवाडू लागतात पत्तियां बढ़ने लगती हैं पाना आड कड़ेया हसु लागतात पत्तियों के पिछे कलियां हसने लगती हैं त्याणची फुल होतात उनके फूल बनते हैं जाड़ावर सुगंदाचा सौंदरियाचा उत्सव बहर्तो उत्सव संड कह रहे हैं दरख्त पर सुगंदाचा खुश्बू का सौंदरियाचा खुश्बू का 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 जान, पुन्हा, पाल्वी, कल्या, फुल अनी फड़, बदल, एक सारखा बदल, अब यहां मुसनिफ कहते हैं, फूलों से फल, और फूल का गिर जाना, दुबारा नाजुक पत्तियां, कलियां, फूल और फल, तब्दिली, लगातार तब्दिली, बदलना मंजे, दूसरे अचिया भावनांची, समरस होना, दूसरे अला समजुन घेना, समरस होने, यह चे अर्दा है, एक रूप होने, तब्दिली से मुराद है, दूसरों के जज़बात से समरस होना, मुत्तफिक होना, दूसरे अला समजुन घेना, दूसरों को समझ लेना, आपन बदलायला हट्टाना नकार देतो आणि आयुश्यात विसवाद ओडून गेतो विसवाद सवाद नस्रने यहाँ पर मसनिफ कह रहे हैं आपन बदलायला हट्टाना नकार देतो हम जो है तब्दिली के लिए जिद से इंकार करते हैं नकार देते हैं अठी आयुशियात अभी संवाद ओडून गे तो जिन्दगी में मुखालिफत को ओड लेते हैं, किसे संवाद नहीं करते हैं, मुखालिफत को ओड लेते हैं, बदलो नहीं तर दुसरे कुनाशी सूर जुनारस नहीं यहां मुसनिफ कहते हैं अगर हम नहीं बदलेंगे तो दूसरे किसी भी शक्स से हमारा सूर जुलेगा नहीं, सूर में सूर मिलेगा नहीं, सूर कैसे मिलेगा नहीं, मिल सकता है सूर लोगों से मिलने के लिए, उनमें मिल्जूल का रहने के लिए हमें अपने आपको तब्दिल करना जरूरी होता है, तमाम लोगों के जजबात से हमें मुत्तफिक होना जरूरी होता है, दूसरों को समझ के लेना जरूरी होता है, हम अपनी जिद से कोई भी काम नहीं कर सकते, इसके लिए हमें हर चीज से एड़्जेस होना है, अपने आपको ढालना है हर बदलाओ के लिए. सब्त रंग मंजे काई आहे? सब्त रंग यह से अर्था है साथ रंग. मुसनीफ कहे रहे हैं साथ रंग से क्या मुराद है? एकातून दूसरा बदल आणि त्यातून विखसी जालेला रंगार चा अनुपम सोंदर्य. अनुपम अवर्णनिय सर्वत कुष्ट. यहां पर मुसनीफ कहे रहे हैं एकातून दूसरा बदल. एक से दूसरे में तब्दिली. आणि त्यातून विखसी जालेला रंगार चा अन सूर्ती सब्त सूर मंजे तरीक आया है सब्त सूर साथ सूर यहां वो सनिफ कह रहे हैं साथ सूर से क्या मुराद है एका पेक्षा वेगडा सूर एक सूर से निराला दूसरा सूर त्या सुरावट इंच्या सर मिचली तुन उमल लेला संगीत सुरावट सुराणची बांधनी चाल सर मिचल एकत्री करण मिश्रण यहने जो स्वर की जो बनावट होती है जो उसकी चाल होती है उसका आपस में एकत्री करण होना हो आपस में गुल मिल जाना यहां पे मुसनिफ कहते हैं एका पेक्षा वेगड़ा सूर त्या सुरावट इंचिया सर मिचली तुन उमल लेल संगीत इन सुरों के मिलाव से पैदा होने वाला उम्दा म्यूजिक एक सूर से निराला दूसरा सूर इन सुरों के मिलाव से पैदा होने वाला उम्दा म्यूजिक संगीत यने म्यूजिक भी सुरावट बदली नहीं ये सुर तबील नहीं होते एका सुराना दुसरा सूर स्वताहशी जुरुण घेतला नहीं तर सुरावट जमनार कशी एक सुरने दूसरे सुर से जुरुण गेतला नहीं जुल्वून गेने मांडवली करने तरजोड करने आपस में जुड़ जाना आपस में बात्चीत कर लेना रिष्टा जोड लेना आपस में तो यहां मुसनिफ कह रहे हैं एक सुर ने दूसरे सुर से मेल नहीं खाया तर सुरावट जमनार कशी तो सुर जमेगा कै से बदल आहे मनूनतर एक मेकां सा महत्वा है तब दिली है इसलिए तो एक दूसरे की एहमियत है याने सुर में सुर जब मिलते हैं तभी जो है अलग से जो है सुरावट या सुराणची बांधनी जो है वो तयार होती है अगर सुर मिलेंगे ने तो एक ऐसा बनेगा अब यहां कह रहे हैं हारे रंग का खिलना उसकी शोभा उसकी सजावट लाल रंगी की वज़ा से ही उज्विदिस ते उम्दा दिखाई देती है तान हलका होतो, तान हलका होने, दबाओ कमी होने, टेंचन दूर होना, टेंचन हलका होना, कहतें तान हलका होतो, टेंचन हलका होता है, तो हास्या मुळ, किस वजे से? हास्या मुला हसने की वजे से हसू आणि दुख विसरत ते आनन्द आचिया शिरकाव्या मुला तो हास्या मुला यहने वो हसी की बदलत और दुख हम भूल जाते हैं वो खुशियां शिरकने की बदलत आनन्द यहने खुशी और शिड़का चुड़कना तो हम दुख क्यूं बूलते हैं खुशियां चुड़कने की बदॉलत यहाँ पर मुसनिफ ने में बताया है सुरों की मालूमाद दिये, सुरों का तालमेल समझाया है काले सफेद रंग की एहमियत बताई है हरे लाल रंग की एहमियत बताई है दुख और खुशी किस तरह से होती है वो बताया है हमें यहाँ पर यहने मुसनिफ ने इस बात को पेश किया है कि किस तरह तब्दिली आती है लहान मूल एकां खेलनेयाद फार काल रमत नहीं छोटा बच्चा जो होता है एक किलोने में ज्यादर देर तक दिल नहीं लगाता त्याला नाविन न्याची ओड असते उसे ने की चाहत होती है नाविन न्यापन उसे कुछ ना कुछ न्याचाही होता है ओड असने चाहत होना त्याची आ दृष्टी तल्स नवे पणाला सामोरा जानेचा तेज असत दृष्टी येरे नजरिया नवे पणाला न्यापन सामोरा जाना मुकाबला करना तेज इन चमक उसके नजरिये में ही नैयापन का मुकाबला करने की चमक होती है आपन वार्त्या वयाबरो पर हा तजेला हरुन बस्तो आणि एके का गोश्टीशी जखड़ून पड़तो तजेला टवटवीत पणा तरो ताजा जखड़ून पड़ने बंधनात अड़कने बंधन में अटक जाना अब मुसनिफ यहां पर कह रहे हैं आपन वारत्या वया बरोबर हम बढ़ती उम्र के साथ साथ हा तजेला तजेला ने ताज़गी ताज़पन यह ताज़गी हरुन बस्तो भूल जाते हैं आणि एक एका गोश्टीशी और एक एक बात से जखड़ून पड़तो याने बंधन हम टालते हैं बदली च्या गावला जाना ताब आद लेके गा उजाना तल्हा निसर्ग वहांकी覨गें लोगोंको नेहारना त्या प्रदेशाशी एक रूप होने आतला आनंद घेड़ें एक रूप होना यगजा हो जाना मिल जुल जाना उस इलाके में यगजा होना उसमें खुशी हासिल करना त्याला आपल्या लेखी काही महत्वन अस्त इसे हमारे पास कोई तहरी हमियत हासिल नहीं होती है, आप लियाला बदलाई सा नस्त, हमें तब्दिल नहीं होना होता है, माणुनरस आपन बदली टालतो, इसलिए हम तब्दिली को टालते हैं, कि छोटे पच्चे में जो है नय की चाहत होती है नय पन का मुकाबला करनी की चमक होती है लेकिन जो बड़े हैं उनमें ये बात नहीं पाई जाती एक मामूली सी नौकरी में जब तबादला होता है तो वहाँ पर भी वो इनसान जो है बदलना नहीं चाहता तब दिली को टाल रहता है यहनों उसके इनसान के पास उसका कोई महत्व नहीं रहता है क्योंकि इनसान को बदलना ही नहीं होता है अगर हम दिल में ठान लें कि हमें तब्दिल होना है तो हम किसी भी चीज से नहीं घबराएंगे क्योंकि बच्चों बदलाओ या बदल से ही तो हमारी बदलने पासुनर्स आपन बदलने से लेकर आपन बदलने से लेकर आपन बदलने से अभ्यास सुरू करू हम तब्दिली कबूल करने का मुताला शुरू करेंगे प्रैक्टिस शुरू करेंगे डावा उजव जरूर तपासा डावा उजव करने तार तम्याने बगने मुसनिफ कह रहे हैं उल्टे सीदे को जरूर जाचे पन बदलनारस नहीं अशी एकांगी भूमी का घेव नका मुस ऐसा एक अंगी एक तरफी एक तरफी या एक तरफा किरदार न निभाएं जिद ना करें कोई बात के लिए। मुसनिफ कह रहे हैं नवयाना स्वागत कर ऐसा संदेश नए का इस्तिकबाल करने का पैगाम संदेश एक सीख वसंत आगमना बरोबर आपन सुईकारणार का मुसमे बहार के साथ हम कबूल करेंगे क्या मुसनिफ ने हमसे इस बात का सवाल किया है मुसनिफ ने हमसे यहाँ पर ये सवाल किया है, उमीद है आप लोगों को सबक अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा, इस वीडियो को आप बार बार देखें, इसके शब्दार्थ, वाकिपरचार और उनके अर्थ, इसको जहन नशीन करें, क्योंकि आपके जो इम्तिहान में सवालात होते हैं, पूरे सलात रापणाता कृती करूया, खालील आकृती पूरुण करा एक, बदल लेल्या पेन मधे आढ़ल लेली वई गुण्ये तबदील हुए पेन में, जो सुका थी, जो खामिया थी, वो हमें यहाँ पर बताना है पेन वजंदार होते, सबक में हमने पढ़ा है, पेन वजंदार होते, वलन पहिलिया पेना सारखे नहोते उसे जो अक्षर या हुरुफ लिखे जा रहे थे, वो पहले पेन की तरह नहीं लिखे जा रहे थे रंग शोबेसान होता, रंग भी जच नहीं रहा था शाई थोड़ी फिकट होती, उसकी सियाही भी थोड़ी हलकी थी अक्षर किर्टे उम्टत होते, अक्षर बहुत बारीक लिखे जा रहे थे ये खामिया हमने सबक में देखिएं, इन्हें आपको कॉपी में तहरीर करना है लेखकाचिया मते बदलन मनजे नमबर एक फुलने, बहरने खिलना, बहार आना कात्र टाकने, केचली तब्दील करना, केचली उतारना जुने सोडून नवे हुने, फुराना छोड कर नया हो जाना दूसरेंचिया भावनांची समरस होने, दूसरों के जज़वाद से मुत्तफिक होना बदल सुईकाण्याचिया बापती, लेखक वनिसर्ग्यांची तुलना करा हमें इनका फर्क लिखना है आपस में, के बदल सुईकाण्याचिया में लेखक और निसर्ग्याचिया इन दोनों के क्या हालात थे? नमबर एक, बदल सुईकाण्याचियास मन कुरकुर करीद होते, वह असथावार्नी होती लेखक ने बताया है हमको के उनका जब पैन तब्दिल हो गया था पेन उनका नहीं मिल रहा था, तो वो तब्दिली कबूल नहीं कर पारे थे, उनका मन जो है कुरकुर कर रहा था, उनकी बेचेनी बढ़ गई थी. निसर्ग का क्या हाले देखते हैं, नवे नवे बदल सहस गत्या स्विकारतो, कुद्रत या फित्रत नई नई तब्दिलियां जो है कबूल करती है, दो, लेखक का दूसरा पॉइंट है, साधा बदल पच्वाइला मन तयार नहोता, एकदम साधा सी तब्दिली भी हजम करने क लिए लेखक का दिल तयार नहीं था, वो राजी नहीं हो पा रहे थे, एक मामुली सा पैन उसमें होई तब्दिली वो कबूल नहीं कर पा रहे थे, निसर्ग का देखते हैं, हिवाडा संपला की उन्हाडा समाउन गेतो, सर्दी खतम हुई, तो वो गर्मी को समा लेता है, उन्हाडा केला की पावसालियात रंगुन जातो, गर्मी गई की बारिश में रंग जाता है, यहने फित्रत या कुर्दरत के यह मौसम बदलते रहते हैं, और उन्हें तब्दिल होना होता है, और उन्हें कबूल किया जाता है, पाथाचिया आधारे खालील तक्ता पूर्ण करा, सबक की बुनियात पर यह तक्ता पूर्ण करना है आपको, पावसाला सुरू जाले नंतर निसरगात जालेले बदल, बारिश शुरू होने के बाद फित्रत में होने वाली तब्दिलिया, उन्हाला सुरू जाले नंतर निसरगात जालेले बदल, गर्मी का मौसम शुरू होने पर फित्रत में होने वाली तब्दिलिया, आका शातुन रेशिमधारा बरस्ताद, आस्मान से रेशिमधारा बरस्ती है, पानी बरस्ता है, असह या उकाड़ा होतो, बहुत ज्यादा गर्मी होती है, वीजान सा कड़कडाट वर धगान सा गड़कडाट हो नदी नाले धबदबे वाहु लागताद, बिजलिया कड़कती है, बादलों की आवाज होती है, और नदी नाले आवशार बहने लगते हैं, उन्हाड़यातली, अंगातली, शिर्षिरी, वेगरी अस्ते, गर्मी में जो बदन में जो अलग किस्म की कपकपा हाट होती है, वो अलग ही होती है, गर्मी के मौसम में बदन में जिसम पर बारिक काटे आते हैं, गर्मी के मौसम में बदन में शिर्षिरी होती है, वो अलग ही होती है, एक तरह के काटे, एक तरह की बेचेनी से महसुस होती है, स्ष्ष्टी हिर्वीगार होते जो फित्रत है वहाँ पर पूरी हर्याली चाही होती है हमारे तराफ में हर जगा हर्याली होती है काइनात में हिर्वी स्ष्ष्टी सारी प्यून टाकतो गर्मी का मौसम जो है हर्याली पूरी खत्म कर देता है यह फर्क है यहाँ पर सरल रूप मूल शब्द लिहा असल शब्द आपको लिखना है शब्द सरल रूप पाउस आलयाद इसका सरल रूप है मूल शब्द है पाउस आकाशातून इसका मूल शब्द है आकाश पक्ष्यांची पक्षी जाड़ाने, जाड़, इस तरह से सरल रूप या मूल शब्द आपको अपनी नोटबुक में तेहरीर करना है. खालिल शब्द समुहान साथी एक शब्द लिया हाँ, जो शब्द समुह दिये गए हैं, उनके लिए आपको एक शब्द लिखना है, जाला लीता वार्सता येत नहीं असा, निरक्षर, जिसको लिखने पढ़ने नहीं आता है, निरक्षर, कशाची ही इच्छा ना बालग ना कोई भी ख्वाहिश न हो जिसे, निरिच्छ, मोट्स केज बोलना रा, बहुत कम बोलने वाला, मित भाशी, दूसरे आवर उपकार करना रा, परोपकारी, शब्द समुह के लिए एक शब्द हमने देखे, इस काम को भी आपको अपनी कॉपी में तहरीर करना है, और प्यारे बच्छों, अच्छी तरह से वीडियो को देखिए, अलफाज मानी, शब्दार्त, वाक्य प्रशार, उनके अर्थ सब ध्यान दीजिए, एक्स्प्रिनेशन वजाहात पर तबज़ा दीजिए, क्योंकि इम्तिहान में उतारा दिया जाता है, अगर आपने सबक को समझ लिया तो आप किसी भी किस्म के सवालों के जवाबाद अच्छी तरह से लिख सकते हैं, धन्यवाद, विद्यार्ती मित्रा नो, मी अशी आशा बालकते, कि आम सा हा वीडियो आपना अच्छ न किया वडला हसल, आज आपन जे शिकलत, समझन गेतलत, या बाबत धन्यवाद देते पुना बेट विया पूर्शयातास牛।